नमस्कार दोस्तों, मैं Bihari babu hemraj, बड़े को प्रणाम और छोटे को सुख प्यार। तो दोस्तों, बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि hemraj जी, hemraj सर, आप कितना youtube से कमाते हैं या youtube का फर्स्ट पेमेंट आपको कितना आया हुआ आया हुआ है। तो आज वही मैं बताने जा रहा हूं दोस्तों, और इस वीडियो को पूरा देखिएगा तब आपको समझ में आएगा कि मेरा फर्स्ट पेमेंट youtube से कितना आया हुआ है। दोस्तों, मैं मजाक मजाक में youtube चैनल पर आ गया हूं और यहां पर वीडियो अपलोड कर रहा हूं, मगर मेरे चैनल को बनाने वाला मेरा छोटा भाई था, क्योंकि मेरे, मेरे आज से तीन साल पहले भी मैं स्मार्टफोन नहीं रखता था, अगर रखता भी था तो मुझे इतना नॉलेज नहीं था। मेरा भाई ने, जिसका नाम है अमन चैन, उन, उसने मुझे youtube चैनल बना कर दिया और मैं उस पर वीडियो अपलोड करने लगा। मैं एक दो चार बहुत सारे वीडियो अपलोड करने लगा। फिर मैं youtube देखने लगा, एक अच्छा सा स्मार्ट मोबाइल लिया और youtube को देखने लगा। फिर मुझे तीन चार ऐसे टेक्निकल चैनल मिले जो बताते थे कि मुझे आप youtube से बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं। तो मैंने my smart support Dharmendra sir का वीडियो को देखने लगा। उसके बाद मनोज देव, योगी योगेंद्र जी का, कुछ ऐसे जो टेक्निकल थे, महात्मा महात्मा जी का, कि उन लोग को मैं देखता था वीडियो और मुझे अंदर से लगता था कि मैं भी youtube से पैसे कमाऊंगा। और मैं वीडियो अपलोड करने लगा। जब वीडियो मैं अपलोड करता था और इधर बच्चे को मैं पढ़ाता भी था, बच्चे को जब मैं पढ़ाता था और इधर वीडियो भी बनाता था, अपलोड कर देता था, जो मूड में आता था वही वीडियो बना देता था और youtube पर अपलोड कर देता था। उसके बाद मैं सोचा कि चलो youtube अब मुझे पैसे अब आएंगे, अब आएंगे, ऐसे करते करते मुझे तीन साल हो गया। फिर क्या हुआ कि जब मेरे घर में, इसी घर में गोविंद ब्लॉगर जब आए मेरे यहाँ, तो उन्होंने बोला कि मैं पैसे youtube से कमाता हूँ। उसके बाद my smart support Dharmendra sir से जब मैं उनके गांव मिलने गया, मेरे घर, मेरे यहाँ से बहुत ही नज़दीक है, साठ सत्तर किलोमीटर पड़ जाता है धर्मेंद्र सर का घर, मैं उनके पास भी गया, उन्होंने भी मुझे बताया कि मैं भी youtube से बहुत सारे पैसे कमाता हूँ। तब मुझे लगा कि मुझे पैसा अब कमाना चाहिए, youtube पर मैं लगातार काम करूंगा। तब मुझे छोटू चिंगारी जी मिले, जो एक अच्छे सिंगर हैं, ब्लॉग ब्लॉगिंग भी करते हैं। तो दोनों हम दोनों मिलकर बहुत ही अच्छे ब्लॉग बनाने लगे, बहुत सारे ब्लॉग बनाए। फिर हमने, और जब कोरोना आया तो हम लोग दो साल समझिए कि बिखर गए, अभी तक हम लोग साथ में वीडियो न के बराबर बना रहे हैं। फिर मैंने मन में सोचा कि हमारे आसपास जो भी सिंगर है मैं उसको दिखाऊंगा, उनका घर वगैरह दिखाऊंगा, कुछ ब्लॉगिंग भी करते रहूंगा। तो सबसे पहले मनो सबसे पहले मोनू अलबेला का घर मैंने दिखाया और उस समय मैं टारगेट बना लिया कि मुझे इतने लोगों से मिलना है, तो मनोज देव से भी मिलने गया। और इसके बीच मुझे क्या क्या परेशानी है, परेशानी यह भी आया कि मेरे माता, मेरे पिता, मेरे भाई और उसके बाद मेरी वाइफ भी कहती थी कि यह आप क्या कर रहे हैं। बहुत सारे आ, हमारे बच्चे के जो अभिभावक गण थे, माता पिता भी, उन लोग भी बोलने लगे कि हेमराज सर आप यूट्यूब बना रहे हैं, आप उस पर वीडियो अपलोड कर रहे हैं, इससे कोई फ़ायदा नहीं, आप बच्चे को पढ़ाइए। यानी मेरे स्कूल से लोग भागने लगे बच्चे, कुछ ऐसा लगा मुझे। तो फिर मैं सोचा कि चाहे जो हो जाए मैं यूट्यूब पर काम करूंगा तो काम करूंगा। तो दोस्तों मैं काम लगातार करने लगा और जब मेरा पहला पेमेंट, मैंने टारगेट बनाया 2021 में जनवरी से लेके अप्रैल तक कि मुझे चार महीने के अंदर में मुझे पहला पेमेंट आना चाहिए। अब मैंने चिंगारी जी को भी बोल दिया था, टारगेट बनाया और आज मेरा पहला पेमेंट आ चुका है। दोस्तों जब मैं धनबाद भी गया मनोज देव से मिलने के लिए तो मेरे पिताजी, सॉरी मेरे जीजा जी भी कहने लगे कि क्या आप ये बना रहे हैं, बहुत सारा परेशानी आया। मगर दोस्तों दो सालों से ये स्कूल बंद है और मेरे पास स्कूल के जरिए एक रुपया नहीं आ रहा है, एक रुपया नहीं आ रहा है, समझे। तो मेरा घर कैसे चल रहा है दोस्तों? सबसे ज़्यादा अगर मुझे अगर कोई सपोर्ट कर रहा है तो मेरी पत्नी है, जो मेरी धर्म पत्नी है, जो मुझे सबसे ज़्यादा कोऑपरेट कर रही है। और वो क्या चीज़ में कोऑपरेट कर रही है, क्योंकि वह ब्यूटिशियन चलाती है, यानी ब्यूटी पार्लर उनका एक छोटा सा है, वही ब्यूटी पार्लर चलाती है और उसी से आईब्रो उब्रो जो भी लेडीज लोग आते हैं, महिलाएं लोग आते हैं, लड़की लोग आती है, फेशियल मेकअप वगैरह करवाती है, उसी से पैसा मिलता है और मेरा घर चल रहा है आज दो सालों से। आज अगर मेरी पत्नी पार्लर अगर नहीं खोले रहती तो शायद मेरा बहुत ही बुरा स्थिति हो जाता। अगर आप कहेंगे कि इतने अच्छे आप घर में रह रहे हैं तो इसके पीछे भी राज है। मैं एक ईमानदारी पूर्वक, बस मेरी एक ईमानदारी ही पहचान है और मैं क्या बोल सकता हूँ। दोस्तों आज मेरी पत्नी ने मुझे इतना साथ दिया है कि मैं बता नहीं सकता हूँ। भगवान करे कि इसी तरह से सबको पत्नी मिले जो मुझे जिस तरह से सेवा करती है और जिस तरह से आज वो घर चला रही है दो सालों से, और दो सालों से मैं एक रुपया नहीं कमा रहा हूँ। पापा का भी 2020 में ही हा, हार्ट का ऑपरेशन मैंने करवाया था, करीब बहुत सारे चार पाँच लाख रुपए लग गए थे। और उसके बाद जब 2021 में जून जुलाई यानी एक साल के बाद फिर सारा चेकअप करवाना था, उसके लिए भी बहुत सारे पैसे चाहिए था, तो YouTube ने मुझे बहुत बड़ा सपोर्ट किया। YouTube ने मुझे पैसा दिया और उस पैसे से यानी मई जून में, यानी मान के चलिए उस समय मेरे पिताजी को YouTube से जो पैसा मिला मैं पापा को दे दिया। और पापा को देने के बाद मैं पापा को बोला कि ये लीजिए पैसा मुझे YouTube ने दिया है। पापा बोले कि मुझे विश्वास नहीं हो रहा है। तब मुझे पापा भी सपोर्ट करने लगे, मेरे परिवार भी सपोर्ट करने लगे कि जाओ वीडियो बनाओ। उसके बाद जब मैं ये सब सारे चीज़ वीडियो बनाने लगा, फिर खुल के बनाने लगा, मेरी पत्नी भी साथ देने लगे और कुछ दिनों के बाद मेरी पत्नी भी हमारे साथ ब्लॉगिंग में काम करेगी। दोस्तों, तो आज फर्स्ट पेमेंट कितना आया है आज इसके बारे में मैं बता दूं। मेरा फर्स्ट पेमेंट जो है आया हुआ है, एक अच्छा सा किसी भी कंपनी का स्मार्टफोन आप खरीद सकते हैं, क्योंकि YouTube गाइडलाइन के अनुसार ये खिलाफ है कि हम ओरिजिनल चीज़ आपको बता नहीं सकते हैं, मगर एक आधार बता सकते हैं कि किसी भी कंपनी का स्मार्ट मोबाइल एक अच्छा सा आप खरीद सकते हैं। बस यही मेरी फर्स्ट पेमेंट आया हुआ है। दोस्तों, आप लोग को यह वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं इसी तरह से आप लोग के लिए अच्छे से अच्छे वीडियो लाता रहूँगा। और साथ में दोस्तों बहुत ही जल्द मैं आपको बता दूं, इतने अच्छे अच्छे वीडियो आने वाले हैं, इतने अच्छे अच्छे वीडियो आने वाले हैं कि मत कहिए। आप मेरे साथ लगातार आप लगे रहिए, क्योंकि वीडियो जो आने वाला है ना बहुत ही धमाल मचाने वाला है। और देख लीजिएगा, जब आप मेरे वीडियो मेरे वीडियो में मेरी खुद पत्नी रहेगी, जो मेरी पत्नी ने मुझे इतना सारा मदद की है, जो आज भी लॉकडाउन में दो सालों से मेरी पत्नी घर चला रही है, आज वो भी कुछ दिनों के बाद, मतलब अगले महीने के साथ वो मेरे साथ ब्लॉग बनाने लगेगी साथ में, और दोनों मिल के हम लोग काम करेंगे और साथ में हमारे साथ चिंगारी जी भी रहेंगे। तो दोस्तों, तो चलिए बाय।